सभी दोस्तों को नमस्कार, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel all D T H solution पर। ये बीस अट्ठाईस का कार्ड है हमारे पास, जो कि डेड कंडीशन में है। हमारे ही वर्कशॉप में करने वाले कारीगर ने ही हमको दिया है कि ये डेड है, हमसे नहीं हो पा रहा है, थोड़ा आप इस पर ध्यान से चेक करें। तो कभी कभी कारीगर की बात माननी पड़ती है। तो ये डेड कंडीशन में है, तो इसका डेड कंडीशन का फॉल्ट आप लोगों के साथ भी मैं शेयर करना चाहता हूँ कि इसमें क्या दिक्कत आई होगी। तो जैसे हमारे कारीगर, ऐसी आप सब भी हमारे कारीगर हो, हम सब एक दूसरे के लिए कारीगर ही हैं। तो इसी का वीडियो शुरू करेंगे। तो मैं कैमरा स्टैंड पे लगा देता हूँ। तो दोस्तों इस कार्ड को जिक पे चेक करेंगे और आप सबको दिखाएंगे। ये पैनल की वायर मैंने लगा ली है और ये सप्लाई की वायर, और पावर कर दिया ऑन। पैनल में ये दिक्कत है, और बाकी टीवी की वायर बाद में लगाएंगे, पहले इसे ओके कर लेते हैं। तो मीटर मैंने फिर से अपना ऑन कर लिया है, जो ख़राब हो गया था उसको ठीक कर लिया है। इसी पे वोल्टेज दिखाऊंगा आप सबको, कहाँ पे कितनी वोल्टेज हमें चेक करनी है, किस तरीके से इस फॉल्ट को देखेंगे। <clears throat> इसमें देखिए ये आईसी भी चेंज किया हुआ है हमारे कारीगर के द्वारा, लेकिन उस पर ठीक नहीं हुआ और आईसी गर्म भी बहुत तेज़ हो रहा है। देखो मैं दिखा दूं एक बार, देखो ये एकदम से सूख जाएगा, इतना तेज़ गर्म है आईसी। देखिए एकदम से सूख रहा है, इतनी तेज़ गर्म है आईसी। तो आईसी का जैसे मैंने बताया था कि इसमें वोल्टेज जो चलती है वो सीरीज बाई सीरीज चलती हैं। एक आईसी उतरा हुआ कार्ड मैं आपको दिखा देता हूँ। इसमें जो वोल्टेज हमारी यूज होती हैं वो सीरीज बाई सीरीज होती हैं। ये देखिए डबल प्रिंट इसमें बन के चल रहा है। जब तक ये double series by series voltage इसमें नहीं बनेगी तब तक ये वर्क नहीं करेगा। तो <coughs> अपने ही कार्ड में वोल्टेज चेक कर लेते हैं। कोने वाली पिन पे वोल्टेज चेक करेंगे, थ्री पॉइंट थ्री वोल्ट।
अभी सप्लाई बंद है क्योंकि आईसी गर्म हो रही है तो सप्लाई मैंने ऑफ कर दिया था। इस कोने वाली पिन पे थ्री पॉइंट थ्री, तो यहाँ पे वोल्टेज कम है क्योंकि आईसी हीट हो रही है, कम है। तो मैं जल्दी जल्दी चेक करा देता हूँ कहाँ पे कितनी वोल्टेज आ रही है। ग्यारह सत्रह पे भी देखेंगे, कौन बीच वाली पिन पे, ये कोने वाली पिन है और ये बीच वाली पिन है वन पॉइंट एट। उसी तरीके से सिग्नल आईसी पे चेक करेंगे, इस पे थ्री पॉइंट थ्री, लेकिन इस पे जो ड्रॉपिंग है वोल्टेज कम ही आ रही है। दूसरे वाले पे चेक करेंगे, दूसरा कोई वोल्टेज शो करेगा ही नहीं क्योंकि प्रोसेसर he on नहीं है हमारा पूरा पूरी तरीके से। तो इसको दूसरे तरीके से भी चेक करेंगे। जो हमारी तीन वोल्ट आती है वो यहाँ आती है, लेकिन कम आ रही है। पहले इस तीन वोल्ट को ओके कर लेते हैं, फिर आपको दिखाते हैं थोड़ा सा। तो दोस्तों तीन वोल्ट तो पूरी नहीं हुई हमारी, वो ड्रॉपिंग पे ही है। तो इस ड्रॉपिंग के हिसाब से हम वोल्टेज चेक कर लेते हैं। ग्यारह सत्रह पे यहाँ भी है, लेकिन इसमें जब सारा कुछ देखने पे पता लगा तो ये पता लगा कि यहाँ पे three one point eight volt नहीं आ रही है। यहाँ पे तो आ रही है जो ड्रॉपिंग है। चलो ड्रॉपिंग तो हम आईसी हीट की वजह से समझ सकते हैं कि भाई ड्रॉपिंग इसकी वजह से है, लेकिन यहाँ पे वोल्टेज नहीं है। और यहाँ जो मैंने बताई थी देखो यहाँ भी नहीं है, यहाँ पे भी नहीं है। और अगर कार्ड को उल्टा करके चेक करते हैं तो यहाँ पे तो है, लेकिन यहाँ से आगे कहीं नहीं जा रही है। तो हो सकता है यहाँ पे प्रिंट ब्रेक हो सकता है। ये भी समझ के चलो कि पचानवे परसेंट यहाँ पे प्रिंट ब्रेक होगा और पाँच परसेंट की कोई पचानवे के आगे कोई वैल्यू नहीं है। तो सप्लाई ऑफ करके पहले इस कैपेसिटर को ही निकालते हैं, फिर देखते हैं। थोड़ा जूम आउट करूँगा यहाँ पे क्योंकि कैपेसिटर आपको निकाल के भी दिखाना है, जो भी फॉल्ट है हम यहीं से ही ठीक करेंगे इसे। काम करते हुए इतना तजुर्बा अपने आप ही हो जाता कि कहाँ पे क्या मिलेगा। तो इस कैपेसिटर को निकालेंगे क्योंकि इससे आगे वोल्टेज ही नहीं जा रही है। दोस्तों वीडियो बिल्कुल पूरा देखें, ये फॉल्ट आपके पास भी आ सकता है।
इस कैपेसिटर से आगे एक पी एफ लगा हुआ है, ये ध्यान से देखो, जूम करके दिखा रहा हूँ। ये इस पी एफ का प्रिंट टूटा हुआ है, इस आ, इससे आगे वोल्टेज इसीलिए नहीं जा रही है, प्रिंट टूटा हुआ है। तो इस प्रिंट को पहले जोड़ेंगे, इस प्रिंट को अच्छी तरह खुरच के तब जोड़ें ताकि ये छुटे ना, बड़े ध्यान से। इसी की वजह से आईसी हीट होती है, क्योंकि वन पॉइंट एट आईसी तक नहीं मिल पाता तो series by series voltage regulate नहीं हो पाती, इसलिए वो हीट हो जाती है। अगर हम इसे और ज़्यादा देर हीट करते तो ख़राब हो जाती। तो इस प्रिंट को जोड़ेंगे, उसके बाद फिर वापस कैपेसिटर इसमें लगा देंगे या दूसरा कैपेसिटर लगा देंगे। ये कैपेसिटर भी थोड़ा हल्की वैल्यू का है, तो थोड़ा जो अच्छी वैल्यू होती है वो लगा देंगे इसमें। तो पहले इस प्रिंट को जोड़ेंगे। देखिए प्रिंट हमने जोड़ दिया इसमें, ये देखिए, और अब इसमें कैपेसिटर लगा देंगे ये, और फिर इसकी वोल्टेज चेक करके भी दिखाएंगे। अब इसे जिक पे लगा के चेक करते हैं। एक तो इतना बारीक जगह से प्रिंट ब्रेक है कि जल्दी से पता नहीं लग पाता, तो पावर मैं ऑन कर देता हूँ और पैनल पे देखिए डिस्प्ले ओके हो गई। और अब इसमें टीवी की वायर भी लगा के चेक कराता हूँ आपको।
ये देखिए टीवी स्क्रीन पे। और अब इसकी वोल्टेज चेक कर लेते हैं। हमारे एक भाई ने कमेंट किया कि जब फॉल्ट ओके हो जाए तो वोल्टेज चेक ज़रूर कराएं, तो अब आपको वोल्टेज चेक कराता हूँ। यहाँ तो वन पॉइंट एट आई रही थी, यहाँ नहीं आ रही थी, यहाँ चेक कर लेते हैं। और थ्री पॉइंट थ्री जो ड्रॉपिंग कर रही थी वो भी देख लीजिए। तो जब आईसी हीट हो रही थी तो वो ड्रॉपिंग हो रही थी, अब इसमें ड्रॉपिंग का जो इशू था वो ख़त्म हो चुका है। और अब इसमें ये ऊपर वाले पी एफ पे भी वन पॉइंट एट, ये स्टार्ट बेस वाली रेजिस्टेंस है दोनों साइड, और ये ऊपर वाले पी एफ पे थ्री पॉइंट थ्री, और ये ऊपर वाली दोनों कॉइल है लेफ्ट और राइट वाली, सभी वोल्टेज ओके हो गई, कार्ड भी चालू हो गया। और जैसे यहाँ पे वोल्टेज नहीं थी, देखिए यहाँ भी आ गई, क्योंकि जब मेन आईसी वर्क करेगा तो सभी वोल्टेज ओके हो जाएंगी। <clears throat> तो दोस्तों इस प्रिंट ब्रेक की वजह से ये फॉल्ट इसमें आया हुआ था, लेकिन ये फॉल्ट हमारा कारीगर नहीं पकड़ पाया क्योंकि थोड़ा सा एक्सपीरियंस कम है उनको भी, लेकिन फिर भी ठीक है, काम कर लेते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। तो दोस्तों ये फॉल्ट आपके पास भी आ सकता है। तो दोस्तों वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दें, शेयर कर दें, और जो भाई पहली बार वीडियो देख रहे हैं और हमारे साथ चैनल पे जुड़ना चाहते हो, चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ऑल कर लें। तो दोस्तों मिलेंगे एक और नई अच्छी बढ़िया धमाकेदार वीडियो के साथ। नमस्कार।